बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to Smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे Muharram Special खिचड़ा। देखते ही मुंह में पानी आ जाए ऐसे टेस्टी खिचड़े के ऊपर जलजीरा पाउडर, नींबू का रस और तली हुई प्याज का बिरस्ता डालकर खाओगे ना तो आपका पेट तो भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा और आप खाते ही जाएंगे इसे। तो चलिए खुशबूदार जायके वाला मज़ेदार सा खिचड़ा किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। Muharram Special खिचड़ा बनाने के लिए सबसे पहले उसका खुशबूदार गरम मसाला पीसकर तैयार कर लेते हैं हम। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो चम्मच ली हूँ ज़ीरा, दो चम्मच है सौंफ, आठ से दस है हरी इलायची, आधा चम्मच है यहाँ पर काला नमक, आधा चम्मच है अजवाइन, आधा चम्मच है काली मिर्चें, छः से सात है लौंग, एक चम्मच है कसूरी मेथी और दो वादिया के फूल है, तीन से चार छोटी दालचीनी के टुकड़े हैं और यहाँ पर एक जावित्री का फूल है और एक छोटा टुकड़ा जायफल का लिया है। मिक्सर में हम इसे पीस लेंगे और इसका पाउडर बना लेंगे। इससे हमारे खिचड़े में बहुत ही खुशबू आती है। तो यहाँ पर मैंने ये मसाले को पीस ली हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह खुशबू बहुत ही ज़ोरदार आ रही है मसाले में से। इस मसाले को ना आप ज़्यादा पीस कर स्टोर भी करके रख सकते हो और कोई भी नॉनवेज चीज़ पका रहे हो ना तो उसमें डालोगे ना तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये देखिए, तो ये खिचड़े का स्पेशल गरम मसाला हमारा रेडी है। इसे साइड में रख देते हैं। खिचड़ा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम खिचड़े के तैयार गेहूँ ली हूँ। इसे छड़े हुए गेहूँ भी बोलते हैं और इसे रात भर पानी में भिगा कर रखी थी। तो देखिए गेहूँ अच्छी तरह से भीग गए हैं और फूल का डबल साइज़ में हो गए। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए गेहूँ हमारे। अब इसे गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब हम क्या करेंगे, एक कुकर ले लेंगे। तो ये बड़े साइज़ का कुकर ली हूँ मैंने, उसी में मैं गला रही हूँ ताकि गेहूँ हमारे जल्दी से गल जाए। पानी के साथ ही ये गेहूँ को भी डाल देते हैं। नॉर्मली देखिए आप घर में 500 ग्राम गेहूँ से खिचड़ा बना रहे हो ना तो इसमें 8 से 10 लोग आराम से खा लेंगे पेट भर के। तो इसी के साथ हम दालें भी डाल देते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस चम्मच से सभी दालों को ली हूँ मैंने चार चम्मच, सिर्फ चने की दाल मैंने छः चम्मच ली हूँ। तो ये तुअर की दाल चार चम्मच है, मूंग की दाल भी चार चम्मच है और मसूर की दाल चार चम्मच, ये उड़द की दाल चार चम्मच। ये जो उड़द की दाल है ना, इससे खिचड़े में चिकनाहट अच्छी आती है तो ये ज़रूर डालना। और ये जो चने की दाल है ये छः चम्मच ली हूँ मैंने इस चम्मच से, चावल भी चार चम्मच है। तो इस हिसाब से आपने 500 ग्राम गेहूं के लिए इतनी दालें ले सकते हो। एक दो दाल कम भी हो तो भी कोई बात नहीं। तो ये सभी दालों को हम धोकर ले लेते हैं।
दालों को मैंने धो ली हुई, अब गेहूं के साथ ही डाल देते। अब इसमें डालेंगे हम दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, क्योंकि इससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा, साथ ही में गलेगा तो। अब इसी के साथ कुछ हम हरे मसाले भी डाल देते हैं। तो यहाँ पर पुदीने के पत्ते ली हूँ मैंने एक मुट्ठी, हरा धनिया है बारीक कटा हुआ, आठ से दस है हरी मिर्ची क्रश की हुई और एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक काट कर ली हूँ मैंने। तो ये गेहूँ के साथ गलते हैं ना तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है अंदर तक और सभी चीज़ें अंदर गल जाती है तो मिक्स भी हो जाती है, दिखाई भी नहीं देती और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है खिचड़े में। तो ये सभी चीज़ें डाल देना है। साथ ही में ना हम दो चम्मच इसमें तेल भी डाल देंगे ताकि कुकर में से पानी बाहर ना आए। आधा चम्मच हल्दी पाउडर भी डाल देंगे, नमक एक से डेढ़ चम्मच डाल देंगे। और अब जो स्पेशल खुशबूदार हमने गरम मसाला पीस कर तैयार किया था ना सबसे पहले, तो इसमें से दो से तीन चम्मच भर के हम डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये तीन चम्मच गरम मसाला डाल दी हूँ। अब इसमें पानी डाल देंगे हम। तो पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालना है, देखिए यहाँ पर एक से डेढ़ लीटर पानी डाल दी हूँ मैंने। और मीडियम फ्लेम पर पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे गला लेंगे तो गेहूँ दालें अच्छी तरह से गल जाएगी। तो अब इस कुकर को गैस पर रख देती हूँ मैं। तो पंद्रह बीस मिनट के लिए हम मीडियम आंच पर इसे अच्छे से गलने देंगे। तो पहले दो मिनट तेज़ आंच पर रखेंगे हम ताकि कुकर जल्दी से गर्म हो जाए, उसके बाद मीडियम कर देंगे। गेहूं और दालें हमारी गल रही हैं, वहाँ तक दूसरे गैस पर हम लोग कुकर में गोश्त का कोरमा भी बना लेते हैं खिचड़े के लिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक किलो मटन ली हूँ, चर्बी वाला मैंने थोड़ा गोश्त ली हूँ क्योंकि चिकनाई होती है ना तो खिचड़े में टेस्ट अच्छा आता है। तो कुकर में डाल देते हैं इसे। अब यहाँ पर देखिए मैंने चार से पाँच मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, उसे बारीक काट कर तेल में अच्छा सा फ्राई कर ली हूँ और इसका बिरस्ता बना ली हूँ। तो हम क्या करेंगे, इसमें से थोड़ा बिरस्ता इसी गोश्त में डाल देंगे और बाकी का बचा कर रखेंगे खिचड़े के ऊपर डालने के लिए। तो यहाँ पर देखिए आधी प्याज मैंने इसमें डाल दी हूँ और आधी प्याज को साइड में रख देंगे हम। अब देखिए इस कोरमे में डालेंगे हम 200 ग्राम दही। तो दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है, एक दो दिन का दही हो ना फ्रेश, वो डाल देना है। अब साथ ही में हम इसमें तेल भी डाल देते हैं। तो मैंने जो बिरस्ता फ्राई की थी ना उसी का बचा हुआ तेल है, वही तेल इस्तेमाल कर लेना है क्योंकि इसमें खुशबू बहुत अच्छी है। तो एक प्याली में ये तेल डाल रही हूँ। थोड़े से पुदीने के पत्ते और थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देते हैं।
तो कोरमे के अंदर तक खुशबू आती है, मसाला बहुत ही टेस्टी बनता है हमारा। और यहाँ पर सूखे मसाले भी डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पर देखिए एक चम्मच ली हूँ ज़ीरे का पाउडर, दो चम्मच है धनिया पाउडर, दो चम्मच फूल भर के है लाल मिर्च का पाउडर, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। और यहाँ पर है आधा चम्मच से थोड़ी ज़्यादा हल्दी पाउडर और एक चम्मच इसमें गरम मसाला पाउडर डालेंगे। तो कोई भी गरम मसाला हो आपके पास तो वो डाल सकते हो। तो ये सभी सूखे मसाले भी डाल देते हैं। अब देखिए जो मसाला सबसे पहले हमने खुशबूदार वाला पीस के रखा था ना, तो ये एक चम्मच डाल देते ताकि कोरमे के अंदर भी इन मसालों का टेस्ट आ जाए। जायका बड़ा अच्छा आता है ये मसाले का। अब इसमें डालेंगे हम चार चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट ज़्यादा ही डालना है क्योंकि खिचड़े में, बिरयानी में, पुलाव में अदरक लहसुन का टेस्ट थोड़ा ज़्यादा डालते हैं तो अच्छा लगता है। नमक भी डाल देते टेस्ट के हिसाब से। तो एक से डेढ़ चम्मच मैंने ये नमक डाल दी, आप अपने हिसाब से ले लें। कुछ खड़े मसाले भी डालेंगे हम। तो यहाँ पर देखिए दो से तीन तेज़ पत्ता है, एक चम्मच है शाह ज़ीरा। तो अगर शाह ज़ीरा नहीं ना आपके पास तो नॉर्मल ज़ीरा भी आप ले सकते हो। ये चार से पाँच है लौंग, दो हरी इलायची है, एक बड़ी इलायची है और यहाँ पर दस से बारह है काली मिर्चें, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा है। तो ये खड़े मसाले भी जाएंगे इसमें। सभी चीज़ों को हम मिला देते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने फ्रेश दही ली हूँ, आप दही की जगह पर टमाटर भी ले सकते हो, आपको टमाटर अगर डालना है तो। थोड़ा क्या है खिचड़े में हल्का सा खट्टा टेस्ट होता है ना, तो बहुत अच्छा लगता है खिचड़ा खाने में। ये देखिए कोरमे के मसाले को गोश्त के साथ मैंने अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। देखिए यहाँ पर कोरमे को मैंने गैस पर चढ़ा दी हूँ। अब इसमें पानी डाल देते हैं गोश्त को गलने के लिए। दही का और गोश्त का भी पानी निकलता है, इसके लिए बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है इसमें। तो यहाँ पर देखिए डेढ़ गिलास पानी डाली हूँ मैंने। अब कुकर का ढक्कन लगा देंगे और मीडियम फ्लेम पर हमें यहाँ पर छः से सात सीटियाँ लगा लेनी, जहाँ तक गोश्त हमारा पूरी तरह से गल नहीं जाता है। यहाँ पर देखिए छः से सात सीटियाँ हो गई थी कुकर की, तो मैंने गैस बंद कर दी थी और कुकर का प्रेशर सारा निकल गया है। तो गोश्त को भी चेक कर लेते हैं हम। माशाल्लाह पहले तो देखिए कि तरी कितनी अच्छी तरह से ऊपर आ गई है और खुशबू भी बहुत ज़ोरदार आ रही है। तो यहाँ पर देखिए गोश्त की बोटी को भी चेक करा देती हूँ मैं। ये देखिए गोश्त भी बहुत अच्छी तरह से गल चुका है। बस इसी तरह से हमें गोश्त गला हुआ चाहिए था। तो यहाँ पर देखिए कोरमा भी हमारा बनकर तैयार हो चुका है माशाल्लाह। देखिए आप चाहें ना तो इसे तंदूरी रोटी, गेहूं की रोटी, नान, पराठे, चावल किसी के साथ भी थोड़ा सा निकाल कर खा सकते हो। तो देखिए अभी खिचड़े के लिए हम गेहूं भी इसमें डालने वाले हैं गले हुए, तो इतने बर्तन में नहीं आएगा, इसके लिए हम एक बड़े से पतीले में इसे निकाल कर ट्रांसफ़र कर देते।
तो यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी हांडी ले ली हूँ, उसमें कौरमे को डाल देते हैं। इसमें थोड़ा पानी डालकर बाद में निकाल लेंगे हम। और यहाँ पर खिचड़े के गेहूँ भी हमारे अच्छी तरह से गल चुके हैं, मैंने इसे चेक कर ली हूँ। तो देखिए मुझे कुकर में गलाने के लिए पूरा आधा घंटा लगा है। मैंने पुदीना डाली थी इसमें, प्याज डाली थी, सभी वो भी अच्छी तरह से गल कर एकदम मिक्स हो गए हैं। और आप देख सकते हो कि गेहूँ कितने बेहतरीन गले हुए दिख रहे हैं। तो इस तरह से रात भर हम गेहूँ को भीगने के लिए रख देते हैं ना, उससे हमारा काम जल्दी हो जाता है, खिचड़ा बनाने में ज़्यादा देर नहीं लगती है और कुकर में फटाफट से ये गल जाता है। देखिए गेहूँ भी एक चेक करा देती हूँ मैं आपको। ये देखिए गेहूँ का दाना एकदम मुलायम हो गया है। अब इस तरह से एक दाल घोटा ले लेंगे और उसकी मदद से हल्का हल्का में इसे घोटना है, बहुत ज़्यादा नहीं घोटना है क्योंकि ये खिचड़ा है तो खिचड़े में क्या है, जो गेहूं के दाने होते हैं ना उसका टेक्सचर थोड़ा अक्खा अक्खा दिखता है, लेकिन वो गले हुए होते हैं पूरी तरह से। और जो Haleem होता है ना तो उसमें एकदम बारीक स्मूथ करके घोटा जाता है उसे, पर ये खिचड़ा है तो थोड़ा थोड़ा टेक्सचर हम इसका अक्खा ही रहने देंगे ताकि दिखने में भी खिचड़ा हमारा बेहतरीन सा दिखे। आपके पास हैंड ब्लेंडर हो तो उसकी मदद से थोड़ा आप इसे ब्लेंड कर सकते हो। मैं दाल घोटे से थोड़ा थोड़ा कर लेती हूँ। ये देखिए हल्का हल्का इसे मैंने घोट ली हूँ। अब इसे हम हांडी में डाल देंगे जिसमें हमने कोरमा निकाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर संभल के डालना है क्योंकि ये गरम गरम है, हाथों पर आपके चटका नहीं उड़े। ये देखिए कुकर देख सकते हो आप कि नीचे बिल्कुल भी चिपका नहीं है। ये देखिए इसे हम एक बार मिक्स कर लेते हैं। ये तेल देखिए जैसे ही अंदर खिचड़े के अंदर मिक्स होगा ना, और जैसे ही ये थोड़ी देर और पकाएंगे ना हम, तो खिचड़े में एकदम चिकनाहट आ जाती है और खिचड़ा एकदम हमारा टेक्सचर उसका खिचड़े का बहुत ही ज़बरदस्त दिख कर आता है। अब इस हांडी को गैस पे रख देते हैं हम, थोड़ी देर इसे पकाएंगे ताकि कौरमे का टेस्ट हमारे खिचड़े में अच्छा सा आ जाए। अब यहाँ पर देखिए हम इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि ये खिचड़ा है तो खिचड़ा जो होता है ना वो थोड़ा गाढ़ा होता है और Haleem जो होता है वो पतला होता है। और ऐसे भी ये थोड़ी देर पकेगा ना और ठंडा होने के बाद भी ये अपने आप ही गाढ़ा होने लगता है, तो आप अपने हिसाब से इसमें पानी को डाल सकते हो। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी डाल दी हूँ और साथ ही में नमक भी टेस्ट कर लेना है कि नमक इसमें कम है कि कैसा है, अपने हिसाब से आप नमक टेस्ट करके इसमें डाल सकते हो। साथ ही में खिचड़े को और ज़्यादा चटपटा करने के लिए एक बड़े साइज़ का नींबू है, उसका रस निकाल लिया है, वो डाल देंगे। और यहाँ पर देखिए जो बिरस्ता हमने बचा कर रखा था ना, तो ये भी डाल देंगे।
ये देखिए इस तरह से एक बार इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और 10 मिनट के लिए इसे मीडियम आंच पर हम अच्छे से पकने देंगे, ताकि जो अभी कोरमा डाला है हमने उसका टेस्ट हमारे खिचड़े के अंदर बहुत ही बेहतरीन आ जाए। तो मीडियम आंच पर इसे छोड़ देते हैं हम। तो इसे 10 मिनट के लिए मीडियम आंच पे मैं छोड़ देती हूँ। यहाँ पर देखिए 10 से 12 मिनट हो गए, दम पर मैंने खिचड़े को अच्छे से पका ली हूँ। तो यहाँ पर बीच में मैंने 1 से 2 बार चम्मच चला ली थी ताकि तलिए में जाकर ये चिपके नहीं। और देखिए खिचड़ा देख सकते हो आप कि कितनी अच्छी तरह से हमारा पक चुका है। और माशाल्लाह देख सकते हो आप कि नली में से बोटी भी निकल गई है, इतनी अच्छी तरह से गोश्त हमारा गल चुका है। तो इसमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा जायका आता है। तो अब मैं यहाँ पर गैस बंद कर देती हूँ और गर्मा गर्म खिचड़े को हम डिश आउट कर लेंगे। उससे पहले मैं थोड़ा सा इस पर हरा धनिया और पुदीना डाल देती हूँ। ये देखिए दिखने में कितना बेहतरीन दिख रहा है ये। 500 ग्राम गेहूँ से देखिए 8 से 10 लोग आराम से खा लेंगे इतने खिचड़े में। तो अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप क्वांटिटी डबल करके ये खिचड़े को बना सकते हो। देखिए जैसे जैसे ये ठंडा होने लगेगा ना, वैसे वैसे और गाढ़ा होने लगेगा। अल्हम्दुलिल्लाह ये खिचड़ा इतना मज़ेदार और टेस्टी बनता है ना कि आप उंगलियां चाटते रह जाओगे। हमारे घर में तो ये खिचड़ा बनता है ना तो दो दो तीन तीन बार सभी लोग इसे बड़े शौक से खाते हैं। अभी तो ये मैंने आधा किलो गेहूं से ही बनाई हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा अगर बनाती हूँ ना मैं 1 किलो 1.5 किलो गेहूँ से, तो काफ़ी लोग खा लेते हैं इसमें। खिचड़ा तो ऐसी चीज़ होती है ना कि एक बार खा लेते तो पेट भर जाता है, लेकिन दिल नहीं भरता है, बार बार इसे खाने का दिल करता है। और इसमें गोश्त आप जितना डालोगे ना उतना अच्छा, क्योंकि खिचड़े में क्या है गोश्त कभी भी गल कर दिखाई नहीं देता, और जितनी बोटियाँ ज़्यादा होती है ना खिचड़े में उतनी ज़्यादा अच्छी लगती है। देखिए मैंने 1 किलो गोश्त डाली थी, फिर भी गोश्त भी अच्छी तरह से गल गया है। बहुत ही जायकेदार ये खिचड़ा तैयार हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए इतना खिचड़ा बनाने में मुझे 1.5 से 2 घंटे ही लगे, क्योंकि गेहूं को भी मैंने रात भर भिगा कर रख दी थी ना, तो ये जल्दी से गल गए। और मैंने कुकर में भी इसे गलाई हूँ, दूसरे कुकर में इसका कोरमा बना ली हूँ। तो इस तरह से आप भी प्लानिंग करके खिचड़े को बनाइए। तो आप देखिए इस तरह से Muharram की नियाज़ के लिए भी ये खिचड़े को बना सकते हो। और जो कागज़ की कटोरियाँ आती है ना बाहर की थर्माकोल की, तो वो कटोरियाँ लाकर नियाज़ के तौर पर इसे बांट सकते हो। बहुत सिंपल तरीके से मैंने बताई हूँ बनाना। हमारे यहाँ देखिए गुजरात में ये जब खिचड़ा बन जाता है ना तो ऊपर से जलजीरा पाउडर डालकर खाते हैं, जिसे ज़्यादा चटपटा लगता है तो नींबू का रस डालकर खाते हैं, हरा धनिया डालते हैं। और देखिए जो हमने प्याज फ्राई करके रखी थी ना बिरस्ता, उसे भी डालकर खाते हैं। तो बहुत ही जायकेदार ये खिचड़ा बनकर तैयार होता है। और सबसे पहले जो हमने गरम मसाला पीस के डाला था ना खिचड़े के अंदर गेहूँ गलने के टाइम पर, तो उसमें हमने अजवाइन ली थी, कसूरी मेथी ली थी, ज़ीरा लिया था और जो भी मसाले लिए थे काला नमक वगैरह, उससे अल्हम्दुलिल्लाह ये खिचड़े में बहुत ही अच्छा जायका भी आता है और बिल्कुल Bhatiyara style लगेगा।
तो ये Muharram Special खिचड़ा मेरे तरीके से एक बार अपने घर पर आप भी ज़रूर बनाइएगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपके घर में, आपकी फैमिली में सभी को बहुत पसंद आएगा। आज की Muharram Special मटन खिचड़े की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को Like करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।